fiverr से आप लोग अर्निंग करना चाहते हो तो आप लोगों को gig लाजमी बनानी होगी, एक अच्छी gig बनानी होगी, एक professional gig बनानी होगी। अस्सलाम वालेकुम, anjum Iqbal एक बार फिर आप लोगों के सामने अर्निंग ऐप्स की कुछ मजीद अपडेट्स लेके मौजूद है। मैं आप लोगों के इस सवाल का जवाब पहले दे देना चाहूंगा कि fiverr gig पर मैंने आज तक वीडियो क्यों नहीं बनाई। इनफैक्ट मैं उसी चीज़ की या उसी ऐप या वेबसाइट की वीडियो ही बनाता हूं जिस पे मैं ऑलरेडी काम कर चुका हूं। तो fiverr का अकाउंट मैंने अपने चार पांच दोस्तों को बना के दिया। इनफैक्ट बनाया उन्होंने, गाइड मैंने किया और उनको एक professional gig बनाना भी मैंने सिखाया। अब मैं वेट कर रहा था कि कब उनकी अर्निंग शुरू हो। उनमें से दो लोगों की अर्निंग शुरू हो चुकी है, तीन की अभी नहीं शुरू हुई, अनकरीब इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी। और उन दो लोगों की भी अर्निंग इतनी ज़्यादा अभी शुरू नहीं हुई। टू बी वेरी ऑनेस्ट अभी वो अठारह से बीस हज़ार ही कमा रहे हैं, लेकिन ये अर्निंग उन्होंने इसी महीने शुरू की है जो कि अनकरीब बढ़ भी जाएगी। आप लोगों को पता है कि जब एक ऑर्डर मिलेगा उस पर उसको फाइव स्टार मिलेंगे तो डेफिनेटली और लोग भी उनसे काम लेंगे। तो इसलिए अब मैं ये वीडियो आप लोगों के सामने लेके आया हूं। इसमें मैंने आप लोगों को fiverr का अकाउंट बनाना नहीं सिखाना, उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो इस चैनल पर पोस्ट कर चुका हूं, उसका थंबनेल भी यहां पर देख लें, इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। अब मैं आप लोगों को ये सिखाऊंगा कि कैसे आप लोगों ने एक professional gig बनानी है। और सिर्फ gig बनाना नहीं सिखाऊंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताऊंगा जिसके बाद आप लोगों की अर्निंग शुरू होगी। क्योंकि YouTube पे मैंने बहुत सी वीडियोस देखी हैं जिसमें आप लोगों को अकाउंट बनाना और gig बनाना ये दो चीज़ें सिखा देते हैं। वो पॉइंट्स मैं नहीं जानता कि क्यों, लेकिन वो आप लोगों के साथ शेयर नहीं करते। तो इसी वीडियो में वो पॉइंट्स भी मैं साथ साथ बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। आगे जाने से पहले जितने भी लोग इस चैनल पर नए हैं फौरन से इसको ज्वाइन करें, इसकी नोटिफिकेशन को ऑन करें, क्योंकि ऑनलाइन अर्निंग मैंने आप ही लोगों को सिखानी है। fiverr पर आप लोगों को जॉब कभी भी नहीं मिलेगी अगर आप लोगों का प्रोफाइल फर्स्ट पेज पे नहीं आएगा। आप लोग रैंक वन पे कैसे पहुंचोगे? इस वीडियो में मैं एक एक चीज आप लोगों को सिखाऊंगा। fiverr से आप लोग अर्निंग करना चाहते हो तो आप लोगों को gig लाजमी बनानी होगी। fiverr से अगर आप लोग अर्निंग करना चाहते हो तो आप लोगों को एक अच्छी gig बनानी होगी। fiverr से अगर आप लोग हकीकतन अर्निंग करना चाहते हो तो आप लोगों को एक professional gig बनानी होगी। Gig होती क्या है आप लोग जानते हैं इस बात को? Gig एक्चुअली आप लोगों की एक सीवी होती है, आप लोगों का टोटल प्रोफाइल होता है, आप लोगों की स्किल्स होती हैं, एक एक चीज gig में इंक्लूड होती है।
आप लोग कौन-कौन सी सर्विसेज दे सकते हो और उन सर्विसेज का आप लोग कितना चार्ज करोगे। एक एक चीज gig का पार्ट होती है। आप लोगों को प्रॉब्लम कब होता है, मैं ये बात जानता हूं कि जब आप लोग gig बना रहे होते हो, आप लोग को ये नहीं पता होता कि हम लोगों ने टाइटल क्या लिखना है, डिस्क्रिप्शन क्या लिखनी है, हम लोगों ने कैटेगरी कौन सी डिफाइन करनी है, सब कैटेगरी को कैसे सर्च करना है, हमने क्या डिफाइन करनी है, इसके अलावा की वर्ड्स हम लोगों ने कौन से यूज करने हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों का एक एक पॉइंट क्लियर करूंगा, इसके अलावा चंद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताऊंगा। अब मैं fiverr के हवाले से आप लोगों को चंद एक टिप्स देना चाहता हूं। इसमें पहली टिप कि आप लोगों ने ऑनलाइन ज्यादा रहना है। अब बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि हम लोग तो ऑफिसेज में होते हैं या हम लोग रास्ते में होते हैं, कहीं जा रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, तो कैसे हम लोग ऑनलाइन रह सकते हैं, ज़्यादा ट्रैवलिंग ज़्यादा होती है हमारी। तो इसके लिए सजेशन क्या है कि आप लोग ऐप इंस्टॉल कर लें fiverr की और वहां पर आप लोगों ने ऑनलाइन रहना है। अब ये ऑनलाइन रहने की लॉजिक क्या है? फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोग एक मॉल में जाते हो जहां पर ढेर सारी शॉप्स हैं, अब एज अ बायर आप लोग कहां से चीजें खरीदोगे? वहीं से ना जो शॉप ओपन होगी। अब fiverr पे आप लोगों का प्रोफाइल बना हुआ है लेकिन आप लोग ऑफलाइन हैं। देखें, जब एक बायर आता है ना तो वो हमेशा जल्दी में होता है, बल्कि आप लोग ये कह लें कि ज्यादातर जल्दी में होता है। अब जो लोग ऑनलाइन है आम तौर पर काम उन्हीं को ज्यादा मिलता है। अब आप लोगों ने ऑनलाइन कैसे रहना है, इसके लिए एक छोटी सी टिप कि आप लोग ऐप इंस्टॉल कर लें fiverr की और उस पर आप लोग ऑनलाइन रहें। ऐप आपको पता है कि मोबाइल पे भी ऑन हो जाती है, कोई मसला नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट बात भी सुनिएगा कि जब भी आपका बायर आपसे कोई भी कन्वर्सेशन करे, बेशक वो ऑर्डर देते हुए हो या कोई भी बात हो, आप लोगों ने रिस्पॉन्स क्विकली देना है, क्योंकि ये चीज बहुत ही ज्यादा मैटर करती है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आप लोगों ने शुरू शुरू में fiverr पर अपने सर्विसेज के चार्जेस कम रखने, बाद में बेशक बढ़ा दीजिएगा, मैं आप लोगों की अर्निंग को कम नहीं करना चाहता, बढ़ाना चाहता हूं, लेकिन शुरू शुरू में आप लोगों ने रेट्स को कम लिखना है, क्योंकि देखिए इसके बाद क्या होगा, जब रेट कम होंगे तो शायद आप लोगों को ऑर्डर्स भी ज्यादा मिले। फिर जब आप ऑर्डर्स को कंप्लीट करेंगे तो डेफिनेटली आप लोग का प्रोफाइल स्ट्रांग होगा, और आप लोग जब ऑर्डर को तरीके के साथ कंप्लीट करोगे, ऑन टाइम कंप्लीट करोगे, तो बायर की तरफ से आपको ज्यादा स्टार्स मिलेंगे, जिससे आप लोग का प्रोफाइल मजीद स्ट्रांग होगा और आप लोग की अर्निंग आहिस्ता आहिस्ता बढ़नी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा एक चीज मैंने fiverr पे बहुत देखी है कि वो लोग जिनको ज्यादा ऑर्डर्स मिलते हैं, जो कि टॉप 5 होते हैं, टॉप 10 होते हैं, आप लोग उनके प्रोफाइल को एज it is copy कर लेते हो। याद रखिएगा, fiverr का एआई सिस्टम अब बहुत स्ट्रांग हो चुका है। अगर आप लोग इस किस्म की गलती करेंगे तो आप लोगों को ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे। हाँ, आप लोग आइडिया वहां से ले सकते हैं, लेकिन लिखना आपने खुद है। तो चलते हैं जनाब लैपटॉप की स्क्रीन पर और सीखते हैं कि कैसे हम लोगों ने एक professional gig को बनाना है।
लैपटॉप की स्क्रीन पर हम लोग आ चुके हैं। चंद एक बातें पहले सुन लीजिएगा कि अगर आप लोगों ने इससे पहले fiverr की gig को बनाया हुआ है और आप लोगों को जॉब्स नहीं मिल रही तो इस वीडियो को मुकम्मल देख के जो भी रिक्वायर्ड चेंजेस हैं वो आप लोगों ने कर लेनी है। अच्छा, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जिनकी इंग्लिश अच्छी होगी और कुछ ऐसे भी होंगे जिनकी इंग्लिश अच्छी नहीं है या जिनको फॉर्म फिल करना बेहतर तरीके से नहीं आता। तो जनाब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक एक फील्ड एक एक बात समझाऊंगा कि आप लोगों ने कैसे प्रोफेशनल gig को बनाना है। अगर आप लोग लिख नहीं सकते तो कॉपी पेस्ट तो कर सकते हो ना, कुछ टेक्निक्स भी बताऊंगा। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा क्योंकि मैं साथ-साथ आप लोगों को टिप्स भी देता रहूंगा, जिससे आप लोगों का प्रोफाइल प्रोफेशनल प्रोफाइल बन जाएगा, जिससे आप लोगों की gig प्रोफेशनल gig बन जाएगी। आप लोगों ने क्या करना है जनाब, आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आप लोगों ने आ जाना है बिकम अ सेलर पे। यहां पर आप लोगों ने एक बार फिर बिकम अ सेलर को क्लिक करना है। यहाँ पे चंद एक इंस्ट्रक्शंस गिवन है जिसमें लिखा हुआ है कि आप लोगों ने अपना एक अच्छा प्रोफाइल बनाना है, उसके बाद आप लोगों ने सेलर प्रोफाइल क्रिएट करना है और gig को पब्लिश करना है। ठीक है जनाब, ये सारा कुछ हम जरूर करेंगे। कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं। यहाँ पे मजीद इंस्ट्रक्शंस गिवन है कि आप लोग टाइम लगाकर अपने प्रोफाइल को बनाएं ताकि प्रोफाइल आपका अच्छा बने। जल्दी जल्दी में नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप लोगों ने प्रोफाइल नहीं बनाना, टाइम लगाना है यहाँ पे। इसके अलावा क्रेडिबिलिटी को ऐड करने के लिए आप लोगों ने लिंक्स वगैरह भी ऐड करने, ओके हम ये भी करेंगे। और आप लोगों ने एक्यूरेटली यानी कि बिल्कुल ठीक तरीके से अपनी स्किल्स को ऐड करना है। इसके अलावा आप लोगों ने पिक्चर लाजमी अपलोड करनी है अपनी, जो कि प्रोफेशनल हो, और कम्युनिटी की सिक्योरिटी के लिए आप लोगों से किसी भी वक्त वेरिफिकेशन की जा सकती है, राइट। कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं। मजीद इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर अवेलेबल हैं कि आप लोगों ने मिसलीडिंग डाटा नहीं देना, जो जैसे आप हैं आप लोगों ने वही चीजें यहाँ पर बयां करनी है। कोई भी चीज इजाफी नहीं लिखनी, गलत नहीं लिखनी, ताकि आपका बायर जो है वो मिसगाइड ना हो सके। इसके अलावा आप लोगों ने डुप्लीकेट अकाउंट को ओपन नहीं करना। हाँ, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग gig एक से ज्यादा क्रिएट करें तो डेफिनेटली आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ ये भी लिखा हुआ है कि आप लोगों ने पैसे का जितना भी लेन देन है वो fiverr पे करना है। ऐसा ना हो कि fiverr को छोड़कर आप लोग डायरेक्टली बायर के साथ बात कर रहे हो, बारों बार पैसे दे रहे हो, ले रहे हो और काम कर रहे हो। तो ऐसा आप लोगों ने कुछ भी नहीं करना, वरना आप लोगों का अकाउंट परमानेंटली सस्पेंड हो सकता है। नेक्स्ट को क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर चार स्टेजेस ऐसी हैं जिसमें आप लोगों ने अपने प्रोफाइल को कंप्लीट करना है और इसके बाद आप लोगों ने gig को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम लोगों ने प्रोफाइल को कंप्लीट करना है। हाँ, यहाँ पर चंद एक बातें सुन लीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कंप्लीशन रेट टेन परसेंट।
65% मिनिमम कंप्लीशन रेट जब हो जाएगा तो ही आप लोग gig को क्रिएट कर सकते हो। ये चीज याद रखिएगा। और ये कैसे कंप्लीट होगा, जो जो इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिसिंग है आप लोगों ने वो एंटर करनी है। आप स्टेप बाय स्टेप समझिएगा, बिल्कुल जल्दी ना कीजिएगा, स्किप से हाथ बिल्कुल हटा दें। हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। पर्सनल प्रोफाइल के अंदर सबसे पहले आप लोगों ने अपना फुल नेम लिखना है। ठीक है जनाब, यहाँ पर मैंने फुल नेम अपना लिख दिया। इसके बाद प्रोफाइल पिक्चर को अपलोड करना है। इसके लिए आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ से जनाब किसी पिक्चर को चूज कर लेते हैं। चलें फिलहाल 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 चले मैं इसी पिक्चर को चूज कर लेता हूँ। चलें पिक्चर भी अपलोड हो गई है। अब आप लोगों ने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखनी है। अब डिस्क्रिप्शन लिखने से बहुत से लोग हिचकिचाते हैं कि हम लोग क्या लिखें। जो लोग लिख सकते हैं वो लिख लें, और जो नहीं लिख सकते उनका साथ मैंने नहीं छोड़ना, उनको मैं एक कॉपी पेस्ट तरीका सिखाता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों ने थोड़ा बहुत अपने वर्क एक्सपीरियंस का लिखना है। अगर कोई प्रोजेक्ट्स आप लोगों ने कंप्लीट की में उनका जिक्र कीजिएगा और अपनी एक्सपर्टीज की बात कीजिएगा। आप लोगों ने जनाब आ जाना है गूगल पे। अब फॉर एग्जाम्पल जो मैं अपना प्रोफाइल बना रहा हूं, मिसाल दे रहा हूं, ये मैं ग्राफिक डिजाइनर के तौर पर बना रहा हूं। ठीक है, आप लोगों के अपने अपने प्रोफाइल्स होंगे। अब आपने गूगल में क्या लिखना है, प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन ऑफ, आगे आप लोगों का जो भी प्रोफेशन है, यानी कि जो भी आप लोगों ने काम करना है आपने उसका लिख देना है। जैसे मैं यहां पर लिख रहा हूं profile description of graphic designer. अब यहां पर आप लोगों ने डिस्क्रिप्शन को सर्च करना है, जहां पर अच्छा लिखा हुआ है उसी को कॉपी कीजिएगा। यहाँ पे मुझे ये वाला बहुत अच्छा लगा, चलें ये अपवर्क का है, कोई मसला नहीं। यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर आके इसको पेस्ट कर लीजिएगा। थोड़ा बहुत ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मैं अभी ज़्यादा टाइम इसको नहीं दे रहा, इसको थोड़ा बहुत बेहतर कर लीजिएगा। इसके बाद जनाब लैंग्वेज, लैंग्वेज आपने चूज करनी है। इसमें एक लैंग्वेज तो आप लोग इंग्लिश कर दीजिएगा। अब यहाँ लेवल के बारे में पूछा जा रहा है, लेवल आप लोगों ने अपने मुताबिक लिखना है। अगर आपको सिर्फ बेसिक इंग्लिश आती है तो बेसिक कर लीजिएगा। इसी तरह डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैंने यहाँ पर सेकंड ऑप्शन को चूज किया। इसके अलावा भी आपने लैंग्वेज को ऐड करना है, ठीक है ना। ये चीजें, ये टिप्स याद रखिएगा। ऐड का बटन दबाने के बाद आप लोगों के पास ऐड न्यू की ऑप्शन आ जाएगी, इसको क्लिक कीजिएगा। इसके अलावा आप लोगों ने यहाँ पर अपनी जो भी लैंग्वेज है वो चूज करनी है। जैसे मैं यहाँ पर उर्दू को चूज कर लेता हूँ। अब यहाँ पर लैंग्वेज लेवल आप लोगों ने कौन सा डिफाइन करना है आप लोगों को खुद पता है। इसको मैं नेटिव कर लेता हूँ। ऐड के बटन को दबाइएगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि लैंग्वेज को चेंज करें तो यहाँ पर एडिट की ऑप्शन आप लोगों के पास हमेशा अवेलेबल रहेगी।
कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं। अब हम जनाब प्रोफेशनल इन्फो तक पहुंच चुके हैं। परेशान आप लोगों ने नहीं होना, प्रोफाइल आपका कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 30% प्रोफाइल कंप्लीट हो चुका है। मैंने बताया था 65 पे आप लोग गिग बना सकोगे। यहाँ पर लिखा हुआ है जनाब योर ऑक्यूपेशन, आप लोगों का पेशा क्या है, क्या काम करते हो आप लोग। यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ ग्राफिक डिजाइनर, आप लोग अपने मुताबिक चूज कर लीजिएगा। यहाँ पर मजीद पूछा जा रहा है आप लोग की स्किल्स के हवाले से, इसमें भी मैं चंद एक ऑप्शंस को जल्दी जल्दी में क्लिक कर देता हूँ। आप लोगों ने ध्यान से इसको पढ़ के समझ के उसके बाद चेक करना है। नेक्स्ट पे आ रहा है स्किल्स, कि आप लोग के पास कौन कौन सी स्किल्स अवेलेबल हैं। यहाँ पर मैंने लिख दिया जनाब थंबनेल डिजाइन। अब इसमें एक्सपर्टी लेवल क्या है, यहाँ पर स्किल्स में आप लोगों ने बिगनर वगैरह को कभी चूज नहीं करना, ये टिप याद रखिएगा। आप लोगों ने खुद को एक्सपर्ट ही लिखना है, क्योंकि एक बायर कभी भी बिगनर को काम नहीं देता। इस वजह से बहुत से लोगों को जॉब्स नहीं मिलती fiverr पे, क्योंकि उन्होंने लिखा होता है बिगनर, ठीक है, बिगनर को जॉब्स नहीं मिलती। वेल, आप लोग यहाँ पर मजीद स्किल्स को भी जरूर ऐड कीजिएगा। ऐड न्यू के बटन को दबाने के बाद यहाँ मैंने कर दिया यूट्यूब थंबनेल डिजाइन, और यहाँ पर भी एक्सपीरियंस लेवल मैंने क्या शो किया, एक्सपर्ट। अब आप लोग समझ चुके हो, ऐड के बटन को दबाइएगा। यहाँ पर आप लोगों ने मजीद स्किल्स को भी ऐड करना है। अब आ जाती है बारी जनाब एजुकेशन की। एजुकेशन आपकी जो भी है वो यहाँ पे लिख दीजिएगा। सबसे पहले अपने कंट्री को चूज कीजिएगा, अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम लिख दीजिएगा। इस चीज की वेरिफिकेशन नहीं होने लगी, आप लोगों ने सिर्फ फॉर्म ही फिल करना है। चलिए यहाँ पर मैंने एजुकेशन के बारे में लिख लिया है। लिखने के बाद ऐड का बटन दबाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब ये यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, ऐड का बटन दबाने के बाद। नीचे जनाब सर्टिफिकेशन की बात हो रही है कि अगर आप लोगों ने कोई सर्टिफिकेट या अवार्ड लिया है तो वो आप लोगों ने यहाँ पे इनपुट कर देना है। चलें यहाँ पर मैंने कुछ डमी सा डाटा एंटर कर दिया है, समझाने के लिए ऐड का बटन दबा दीजिएगा। अब आप लोगों ने यहाँ पर अपनी प्रोफेशनल वेबसाइट के हवाले से लिखना है, अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो, अगर नहीं है तो कंटिन्यू के बटन को क्लिक कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर कुछ डाटा डाल दिया है, कंटिन्यू के बटन को मैं क्लिक कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैंने सॉरी एक चीज मिस कर दी थी, ऑक्यूपेशन में आगे ईयर भी लिखा हुआ है कि आपने ये जॉब कब से कब तक की। चलें इसको भी फिल कर लेते हैं। चलें मैंने इसको भी इनपुट कर दिया है। अब दोबारा कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं। ठीक है जनाब, अब हम लोग थर्ड स्टेज पर पहुंच चुके हैं जो कि है लिंक्ड अकाउंट। अब यहाँ पर आप लोगों ने अपने अकाउंट्स को लिंक करना है। फेसबुक, ट्विटर, गूगल, आप लोगों के पास जो भी अकाउंट है, नीचे भी चंद एक अवेलेबल हैं, इनको लिंक जरूर कीजिएगा।
क्योंकि एक अच्छे प्रोफाइल में सोशल मीडिया के लिंक्स भी होते हैं। नेक्स्ट पे जनाब हमारे पास आता है अकाउंट की सिक्योरिटी के हवाले से। यहाँ पर आप लोगों ने अपने ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना है और अपने फोन नंबर को भी वेरीफाई करवाना है। अब फोन नंबर को कैसे वेरीफाई करते हैं जनाब, जहां पे वेरीफाइड लिखा हुआ है, क्योंकि मैंने अभी अभी वेरीफाई किया है इसको, तो यहाँ पर एक बटन अवेलेबल होता है, आपने उसको क्लिक करना होता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग के पास दो ऑप्शंस आती हैं, अपने कंट्री को सेलेक्ट करना होता है जो कि ऑटोमेटिक सेलेक्टेड होगी, और नीचे आपने अपना मोबाइल नंबर लिखना होता है। उसके बाद आप लोगों के पास दो ऑप्शंस होती हैं कि आप लोगों ने एसएमएस के जरिए वेरीफाई करना है, नीचे एक बटन होता है, या फोन कॉल के जरिए। मैंने एसएमएस को चूज किया तो मुझे मोबाइल पे एक एसएमएस मिल गया, एक कोड मिल गया, उस कोड को मैंने एंटर किया और मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो गया। अच्छा, मोबाइल नंबर जैसे ही वेरीफाई हुआ जनाब, ऊपर कंप्लीशन रेट 70% हो गया, जो कि पहले 35% था, यानी कि ठीक ठाक परसेंटेज फोन नंबर को वेरीफाई करके मिल गई मुझे। और ये मैंने बताया था कि 65% प्रोफाइल कम से कम रिक्वायर्ड होता है gig को क्रिएट करने के लिए। बहरहाल 70% हो गया है, अब हम gig को क्रिएट कर सकते हैं। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि अपने प्रोफाइल को आप लोगों ने 100% कंप्लीट करना है। मैंने जो इसमें मिस किया वो क्या किया वो भी बता देता हूं कि यहां पर मैंने इन अकाउंट्स को लिंक नहीं किया हुआ, ठीक है। इसमें टाइम लगेगा, मैं बाद में कर लूंगा, आप लोग ये कर लीजिएगा। चलें फिनिश के बटन को प्रेस करते हैं। चलें यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि सब ठीक चल रहा है, डन के बटन को क्लिक कीजिएगा। अब जनाब हम gig को क्रिएट कर सकते हैं, और gig को क्रिएट करने के लिए हम लोगों ने 6 स्टेजेस से गुजरना है। कितनी स्टेजेस से गुजरना है? 6 स्टेजेस से। अब मैं आपको one by one, step by step एक एक फील्ड का बताऊंगा, और जहां पर टिप रिक्वायर्ड होगी वहां पर टिप भी दूंगा। जहां पर आप लोगों को इंग्लिश लिखने में मुश्किल होगी कॉपी पेस्ट की टेक्निक्स भी सिखाऊंगा। बहुत कुछ मैंने बताना है, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, और अगर अभी तक वीडियो लाइक नहीं की तो लाइक जरूर कीजिएगा। अब यहां पर जो फर्स्ट पे आ रहा है वो है gig टाइटल। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और बहुत से लोग यहीं पर प्रॉब्लम का शिकार हो जाते हैं। आप लोगों ने टाइटल ऐसा लिखना है जिसमें अच्छे अच्छे कीवर्ड्स का यूज हो। ये कीवर्ड्स आप लोगों ने कैसे ढूंढने, टाइटल में आपने क्या लिखना है, अगर आपको लिखना नहीं आता या लिखना इतना मुनासिब या इतना बेहतर नहीं आता तो मैं आप लोगों को समझा देता हूं कि आप लोगों ने करना क्या है और कौन से कीवर्ड्स यूज करने हैं। चलें अब हम एक मिसाल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये gig मैं क्रिएट कर रहा हूं थंबनेल मेकिंग पर, ठीक है, ये मैं मिसाल ले रहा हूं। अगर आप लोगों का कोई भी gig किसी भी टॉपिक पर है, आप लोगों ने उसके मुताबिक करना है, लेकिन टिप्स यही चलेंगी जो मैं बता रहा हूं। यहां पर क्या है, I will ये लिखा हुआ है, ठीक है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे कुछ लिखना है और मैक्सिमम आप लोगों ने 80 कैरेक्टर तक लिखना है, इससे ज़्यादा आप नहीं लिख सकते। अब मैं आप लोग को एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टेक्निक सिखाऊंगा जिसको इस्तेमाल करके आप लोग अच्छे कीवर्ड्स पे भी पहुंच जाओगे और आप लोग की गिग रैंक भी हो सकेगी। गिग रैंक करने के लिए तमाम फील्ड्स का समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, अब हमने बहरहाल टाइटल लिखना है, इसके लिए आप लोगों ने एक काम करना है। आप लोगों ने क्या करना है जनाब, fiverr को एक नए टैब पर ऐड करें और यहाँ पर आप लोगों ने लिखना है, जैसे मैं मिसाल ले रहा हूँ थंबनेल की ना, थंबनेल यूट्यूब, इस पे सर्च करने। अब आप लोगों ने टॉप की चार पांच प्रोफाइल को ओपन करना है। याद रखिएगा कॉपी पेस्ट नहीं करना, ये चीज मैं आप लोगों को नहीं सिखा रहा, कुछ और सिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। आप लोगों ने पांच या छह जितनी भी आप चाहें उतनी प्रोफाइल्स को ओपन करना है। इसमें आप लोग जनाब इस टाइटल को कॉपी कर लें और अपने पास किसी और जगह पेस्ट कर लें। चलें इसको नोट पैड पे ही मैं सेव कर रहा हूँ, कहीं पे भी आप सेव कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये वन हो गया। इसी तरह आप लोगों ने टॉप के चार गिग्स के टाइटल को कॉपी करना है। अभी कॉपी करें, तरीक़ेकार मैं बताता हूँ कि आप लोगों ने अपने टाइटल को कैसे चूज करना है, ठीक है। मैं जल्दी जल्दी इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ से एक और को भी कॉपी कर लेते हैं, नोटपैड पे पेस्ट किया। चार टॉप के टाइटल्स को मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब हम लोगों ने यहाँ पर नीचे अपना एक टाइटल बनाना है, फिर उसको हमने वहां पे जाके पेस्ट कर देना है fiverr पे। पहला है I will design और आगे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। डिजाइन हर एक में कॉमन है, तो पहला हम यहाँ पर वर्ड उठा लेते हैं डिजाइन का। इसके अलावा जनाब जो वर्ड दिखाई दे रहे हैं, बूस्टिंग अमेजिंग यूट्यूब थंबनेल, ये भी अच्छा वर्ड है। क्लिक बेट, ये भी अच्छा है। यानी कि इन्हीं टाइटल्स के अंदर से आपने अपना एक टाइटल निकालना है, लेकिन उसकी सेंस होनी चाहिए। चलें ऐसा करते हैं कि I will design वहां से उठा लिया, कैची यूट्यूब थंबनेल हमने यहाँ से उठा लिया और बूस्टिंग का वर्ड भी इसके अंदर, बल्कि व्यू बूस्टिंग का वर्ड बहुत अच्छा है, ये भी एक अच्छा कीवर्ड है, इसको भी हम यहाँ पर दरमियान में ऐड कर लेते हैं। यानी catchy and view boosting thumbnail इन कितने घंटे में आप बना सकते हैं, अगर 24 घंटे में बना सकते हैं, कितनी देर में बना सकते हैं, ये भी हम यहीं से कॉपी कर लेते हैं। अब ये आप पे है, आप एक थंबनेल कितने देर में बना सकते हो, ठीक है। टाइम आपने अपने मुताबिक लिखना है, यहाँ से नहीं देखना, क्योंकि जब बायर को ऑर्डर लेट मिलता है तो आप लोगों को फिर स्टार भी कम मिलता है, आप लोगों की प्रोफाइल फिर रैंक नहीं होती। याद रखिएगा ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों ने कभी भी डिलीवरी को लेट नहीं करना, ठीक है। जो टाइम आप देंगे उसी पे आपके बायर को डिलीवरी मिल जानी चाहिए।
चलें, हमने यहाँ पर अब एक टाइटल बना लिया है, इसको अब हम यहाँ पर इनपुट कर देते हैं। चलें, बेहतरीन हो गया। अच्छा, इसमें थोड़ी बहुत जो फॉर्मेटिंग वगैरह है वो खुद कर लिया करें, जैसे डी यहाँ बड़ा है, यहाँ पर सी छोटा है, तो इन तमाम को एक फॉर्मेट के मुताबिक किया करें हमेशा, तो अच्छा लगता है, प्रोफेशनल लगता है। आमतौर पर लोग इसको बॉदर नहीं करते, लेकिन ये मैटर करता है। चलें, अब काफ़ी हद तक बेहतर हो गया, ठीक है ना। अच्छा, अब नेक्स्ट पे आते हैं जनाब कैटेगरी में, और यहाँ पर आप में से बहुत से लोग फंस जाते हो कि हमें नहीं पता कि जो काम हम कर रहे हैं वो किस कैटेगरी का है और फिर उसकी सब कैटेगरी क्या है। अब जो मैं आपको आने वाले एक दो मिनट के अंदर समझाऊंगा, इसके बाद आप लोग की कोई भी फील्ड हो, कोई भी काम हो, कोई भी आपकी स्किल हो, तो आप लोग को कैटेगरी और सब कैटेगरी ढूंढने में अब मुश्किल नहीं आएगी। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर कैटेगरी को अगर मैं ओपन करूं तो ग्राफिक डिजाइन की कैटेगरी मेरे इस काम के लिए बन रही है, लेकिन अगर आपको नहीं पता कि कौन सी कैटेगरी है तो इसके लिए आपने क्या करना है कि आप लोगों ने fiverr पे अपनी ही फील्ड के यानी कि अपनी ही स्किल के मुताबिक किसी प्रोफाइल को ओपन करना है। जैसे ये भी यहाँ पर थंबनेल बनाते हैं। अब यहाँ पर आपने ऊपर गौर करना है, ये यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, graphic and design, in fact ये है कैटेगरी, और आगे क्या आ रहा है, सोशल मीडिया डिजाइन, ये है सब कैटेगरी। चीजें आसान होती जा रही है ना। चलें, अब इसी को हम यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हैं। यहाँ पर जनाब मैंने उठा लिया ग्राफिक डिजाइन, और यहाँ पर क्या था, सोशल मीडिया डिजाइन, इसको भी हमने चूज कर लिया। चलें, अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर मिसाल दे रहा हूँ कि थंबनेल की बात नहीं करते, आप लोग मेन्यूज अच्छा बनाते हो, मेन्यूज नहीं होते, किसी होटल में जाते हैं मेन्यू डिजाइन आपको दिखाई देता है, बड़ा अच्छा मेन्यू, प्यारा सा मेन्यू बना होता है। फॉर एग्जांपल आपकी वो स्किल्स हैं, तो कि अब उसकी कैटेगरी और सब कैटेगरी को कैसे सर्च आउट करेंगे। यहाँ पर मैंने लिख दिया जनाब फूड मेन्यू। fiverr पे जनाब आपको दुनिया जहान का हर काम मिल जाएगा। अब ये देखें कितने अच्छे मेन्यूज बने हुए। चलें पहले कोई क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखें कैटेगरी क्या है, ग्राफिक एंड डिजाइन, बिल्कुल यही बनती है, और सब कैटेगरी यहाँ पर मेन्यू डिजाइन आ रहा है। अब आप बात को समझ चुके हैं। अब इस चीज में आप लोगों को कभी भी मुश्किल ना आए कैटेगरी और सब कैटेगरी में। टाइटल आप ऑलरेडी समझ चुके हैं। अब हम नेक्स्ट फील्ड की तरफ चलते हैं। यहां पर है सर्विस टाइप। अब सर्विस टाइप क्या है, कैसे आप लोग लिखोगे? जब आप इसको क्लिक करोगे कैटेगरी और सब कैटेगरी को लिखने के बाद, तो ये उसी के मुताबिक आपको दिखाई देगा। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है, थंबनेल डिजाइन। मैं सीधा सीधा इसको चूज कर सकता हूं, सेलेक्ट कर सकता हूं। अब अगर मिलते जुलते प्रोफाइल पे मैं जाऊं तो यहां पर आप लोग को अब क्या दिखाई दे रहा है, अब आप लोग को पता होना चाहिए ये है कैटेगरी, साथ में क्या है, सब कैटेगरी, ये जहां पर ये आपको दिखाई दे रहा है। और थर्ड पे जो आ रहा है, और थर्ड पे जो आ रहा है ये क्या है, ये है जनाब सर्विस टाइप। अब आपको तमाम चीजें क्लियर हो चुकी हैं। अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं। यहां पर है जनाब गिग मेटा डेटा। अब यहां पर आप लोगों ने अपनी ही गिग के मुताबिक, अपनी ही स्किल्स के मुताबिक जो भी आप कर रहे हैं उसके मुताबिक यहां से आप लोगों ने इन ऑप्शंस में से किसी एक या दो को चूज करना है। अब यहां पर हमारा क्या काम है, यानी कि थंबनेल का सोशल मीडिया से रिलेटेड है, मैंने इसको चेक कर दिया। अब जनाब नेक्स्ट पे आ रहा है सर्च टैग्स। हाँ, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर भी आप लोग गलती कर जाते हो। अच्छा चलें, टैग्स को कैसे सर्च करें, इसका कोई आसान सा तरीका। हाँ, इसका एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका बताता हूँ। आप लोग चाहे किसी भी स्किल पे गिग बनाओ, मेरे इस तरीके पे चलो, आपको मुश्किल नहीं होगी। इसके लिए आपको अगेन तीन चार गिग्स को ओपन करना होगा जो कि टॉप की होंगी। अब आप लोगों ने इस काम को आगे कैसे बढ़ाना है उसको सुनिएगा। चलें अब यहाँ पर इस गिग पर आते हैं, नीचे आ जाना है, बिल्कुल नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको रिलेटेड टैग्स की ऑप्शन मिलेगी। अब आप लोगों ने यहाँ से फ़ौरन से कॉपी पेस्ट नहीं करना, थोड़ा सा लॉजिकली इसको समझिएगा। इन तमाम टैग्स को कॉपी करें। अच्छा, टैग्स मैक्सिमम आप पाँच लिख सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। और यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये मैंने उठाया पहली गिग से। अब इसी तरह आप लोगों ने चार पाँच छः जितना चाहते हैं उतने गिग से आप लोगों ने टैग्स को कॉपी पेस्ट करना है। मैं जल्दी जल्दी ऐसा करके आप लोगों के पास आता हूँ। चलें जी, यहाँ पर मैंने चार गिग से टैग्स को कॉपी कर दिया है। अब आप लोगों ने कौन से टैग्स लगाने इसको समझिएगा। पहला टैग क्या है, थंबनेल्स, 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 थंबनेल्स। चारों लोगों ने इस टैग को यूज किया हुआ है। इसको तो आंखें बंद करके उठा लें, यानी कि थंबनेल को। इसको यहां जाके आप पेस्ट कर दें और एंटर के बटन को प्रेस कर दें। पहला टैग हो गया। अब दूसरे टैग पे आते हैं। यहां पर कॉमन टैग्स कौन से हैं, YouTube thumbnail, YouTube thumbnail, YouTube thumbnail और यहां पर भी यूट्यूब थंबनेल है। चलें जी, यहां पर मैंने तकरीबन चार गिग्स से टैग्स निकाल लिए और ये चारों गिग्स वो थी जो कि टॉप पे थी। अब यहां पर आप लोगों का काम क्या है, छोटा सा काम है, ज्यादा मेहनत नहीं है। यहां पर देखिए कि कॉमन टैग्स कौन से हैं। अब पहला टैग आप देखें थंबनेल्स, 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 चारों ने यूज किया हुआ है किसको, थंबनेल्स को। इसको तो जनाब बिला मुकाबला, यानी कि आंखें बंद करके इसको आप यहां पर आके पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद आपने एंटर का बटन दबा देना है। अब अगला कीवर्ड ढूंढते हैं। अगला कीवर्ड जनाब हो सकता है यूट्यूब थंबनेल। यहां पर भी लिखा हुआ है, यहां पर भी लिखा हुआ है, तकरीबन चारों ने यूज किया हुआ है, तो इसको भी उठा लेते हैं। चलें, यहां पर इसी फार्मूले से मैंने तीन टैग्स को पेस्ट कर दिया है। यहां पर आप लोगों ने पांच टैग्स लाजमी देने हैं। कितने टैग्स? पांच टैग्स।
अब मैं नेक्स्ट के बटन को दबा रहा हूं। अब मैं सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक करूंगा, लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं होगा। एक्सेप्ट क्यों नहीं होगा? मैंने जान के एक गलती की हुई है ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। चले जी, प्रेस किया और यहां पर रुक गया। यहां पर याद रखिएगा कि टाइटल में आप लोगों ने या तो न्यूमेरिक लिखना है, ठीक है, और या अल्फाबेट्स, स्पेशल कैरेक्टर्स यूज नहीं करने। जैसे एंड जो मैंने लिखा हुआ है वो गलत है, इसको मैंने ए एन टी कर लिया। अब ये एक्सेप्ट हो जाएगा फॉर श्योर। ये ले जी, और जनाब ये एक्सेप्ट हो गया। अब हम जनाब पहुंच चुके हैं सेकंड स्टेज पर, और ये है प्राइसिंग की। ध्यान दीजिएगा जनाब, आ, यहाँ पर ऐसे समझ नहीं आएगा। एक काम करते हैं, एक प्रोफाइल पे जाते हैं, तब आप समझ जाएंगे कि इस बटन का फायदा क्या है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रोफाइल में बेसिक और उसमें कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है, यानी कि आप लोग जो बेसिक पैकेज देना चाह रहे हो अपने बायर को, स्टैंडर्ड में कुछ ऐसा लिखा हुआ है, प्लेटिनियम में कुछ ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब मैं समझाता हूँ, टेंशन आप लोगों ने बिल्कुल नहीं लेनी। अब यहाँ पर आपने इस बटन को कर देना है ऑन, ठीक है। पहले क्या था, सिर्फ बेसिक आ रहा था, अब इसको ऑन करने के बाद साथ में स्टैंडर्ड और प्रीमियम भी आ रहा है। याद रखिएगा कि इस बटन को ऑन करके अगर आप काम करते हैं तो ये आपके gig के लिए बहुत बेहतर है। ये टिप सुन लीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होता है, जो बायर आता है उसके पास डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हो जाती हैं, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता कि वो आए, आपको मेल करे, मैसेज करे, आपसे बात करे, कॉल करे, इतना टाइम नहीं होता। ओपन मार्केट है, बहुत लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। बायर जो आएगा उसको जो चीज़ें या जो इन्फॉर्मेशन जहाँ पे पूरी मिलेंगी वहाँ पे फ़ौरन से वो ऑर्डर प्लेस कर देगा। उसके पास इतना टाइम नहीं है कॉल शॉल करने का। तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर इस बटन को लाजमी आप लोगों ने ऑन रखना है और यहाँ पर इसको फिल करना है। अब फिल कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। चलिए यहाँ पर अब बेसिक के अंदर आपने क्या लिखना है ये मैं समझा देता हूँ। ये इनफैक्ट पैकेजेस हैं, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। यानी बेसिक का पैकेज क्या होगा, स्टैंडर्ड का पैकेज क्या होगा, प्रीमियम का पैकेज क्या होगा। बायर को बहुत आसानी हो जाती है जब आप लोग पैकेजेस को डिफाइन करते हो। अब बेसिक के अंदर जैसे मैं फॉर एग्जांपल लिखता हूँ वन फुल एच डी थंबनेल, ठीक है। यहाँ पर स्टैंडर्ड में आप लोग लिख सकते हैं, यहाँ पर थ्री का बना लेते हैं कि अगर कोई बायर आपसे तीन थंबनेल्स बनाना चाहे तो क्या पैकेज होगा। और इसी तरह जनाब यहाँ पर आप कर लें सेवन कर लें, एट कर लें, टेन कर लें, जैसे आप मुनासिब समझे वैसा कर लीजिएगा। मैं सेवन कर देता हूँ। अब नीचे आप लोगों ने डिस्क्रिप्शन देनी है, आ, बल्कि यहाँ पर ऊपर आप ये भी कर सकते हैं कि बेसिक में आप लिख दें वन थंबनेल, ज़रा आसानी हो जाएगी क्योंकि डिस्क्रिप्शन के अंदर हम एच डी वगैरह को वहाँ पर ऐड कर देते हैं। यहाँ पर कर देते हैं थ्री थंबनेल्स और यहाँ पर कर देते हैं सेवन थंबनेल्स।
अब डिस्क्रिप्शन के अंदर जनाब मैं लिख देता हूं get one amazing YouTube thumbnail plus full H D JPG PNG, right. समझ आ गया आपको। अब इसी को आप यहां पर भी पेस्ट कर सकते हैं, वन की जगह यहां पर थ्री कर दें और यहां पर भी आप वन की जगह सेवन कर दें। अब आपने क्या करना है जनाब, थर्ड रो में जो आ रहा है डिलीवरी टाइम, अब आप एक थंबनेल कितने दिनों में बनाएंगे, अब ये आप पे डिपेंड करता है। यहाँ पर मैं वन डे कर देता हूँ, थ्री थंबनेल्स बनाने के लिए मैं कह देता हूँ कि दो दिन मुझे चाहिए, आप कुछ भी कर सकते हैं। और सेवन थंबनेल्स के लिए मैं थ्री डेज का डिलीवरी टाइम दे देता हूँ। अब जो डिलीवरी टाइम आप देंगे इस पे आप लोगों ने लाजमी डिलीवरी देनी है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए, इसमें कोई डिले नहीं होना चाहिए। ये टिप इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, वरना आपकी क्रेडिबिलिटी मार्केट में ख़राब हो जाएगी, क्योंकि बहुत से लोग बैठे हैं ये काम करने के लिए। तो यहाँ पर सोच समझ के आप लोगों ने डिलीवरी टाइम का इंतखाब करना है। अब ऐसा भी ना हो कि एक थंबनेल बनाने के लिए आप दस दिन का टाइम ले रहे हो, ठीक है, ये भी ना कीजिएगा। आप टाइम कम से कम रखें और उतना ही टाइम लिखें जिसमें आप लोग हकीकतन थंबनेल बना सकें। अब नीचे आपने लिखना है नंबर ऑफ थंबनेल्स का, ये ऑलरेडी हम लिख भी चुके हैं। यहाँ पर वन कर दें, यहाँ पर थ्री कर दें और यहाँ पर सेवन कर दें। यहां तक बात क्लियर होगी ना? स्टेप बाय स्टेप चलिएगा और समझिएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है जनाब इमेज सोर्सिंग की, इसको बिल्कुल हम चेक कर सकते हैं। Custom design image yes, custom design image yes for all. इसके अलावा सोर्स फाइल, बिल्कुल जी सोर्स फाइल भी हम दे देंगे, कोई मसला नहीं है। अच्छा, अब आ रहा है रिवीजन्स, यानी कि एक थंबनेल को आप कितनी बार रिवाइज कर सकते हो। हो सकता है कि बायर को पसंद ना आए ना, तो आप उसमें चेंजेस करो। तो इस पैकेज में आप लोग कितनी रिवीजन करना चाहते हो आप पे डिपेंड करता है। यहाँ पर बहुत कम भी ना लिखिएगा, बहुत ज़्यादा भी ना लिखिएगा, क्योंकि जब आप लोग को ज़्यादा ऑर्डर्स मिलेंगे और आप बार बार रिवीजन की तरफ भी जा रहे होंगे तो आप लोग को थोड़ी सी मुश्किल होगी। तो यहाँ पर एवरेज लिख दीजिएगा। यहाँ पर मैं थ्री कर देता हूँ, यहाँ पर भी मैं थ्री कर देता हूँ। हाँ, सेवन के लिए चलें थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा, इसको फोर कर दें, क्योंकि अगर कोई आपके पास प्रीमियम पैकेज पर आएगा तो उसको थोड़ी बहुत प्रिविलेज भी आपने देनी है, ताकि, क्योंकि देखिए ऑर्डर भी बड़ा दे रहे हैं ना, पैसे भी ज्यादा देगा, तो इसको थोड़ा सा आप प्रिविलेज जरूर दें। अब प्राइस की बारी आ गई, यहां पर हम कर देते हैं एक थंबनेल बनाने के पांच डॉलर, दो थंबनेल कितने के बनेंगे दस डॉलर के, थ्री थंबनेल के लिए आप लोग लिख सकते हैं फिफ्टीन डॉलर। लेकिन यहां पर एक टिप की बात सुनिएगा, देखें अब एक बायर आपसे तीन थंबनेल्स बनवा रहा है, तो अब यहां पर आप पैकेज को थोड़ा सा थोड़ा सा कम जरूर करें शुरू शुरू में, ठीक है। इसको अगर मैं फोर्टीन कर दूं, थोड़ा सा कम किया है, लेकिन इससे फायदा क्या होगा कि आपको ऑर्डर जरा बड़ा मिल जाएगा। इसी तरह अगर आप सेवन थंबनेल्स पर आते हैं तो इसकी कितनी अमाउंट बनती है वैसे पैंतीस बनती है, पैंतीस डॉलर बनती है पाँच के लिहाज से। इसको भी आप कम कर दीजिएगा, इसको हम थर्टी कर देते हैं। आप अपने मुताबिक ऊपर नीचे कर सकते हैं। जो मैं समझाना चाह रहा हूं वो आप समझ चुके हैं। थोड़ा सा नीचे आने के बाद जनाब आप लोग के पास एडिशनल कुछ इंफॉर्मेशन आ रही है, यानी कि ऐड एक्स्ट्रा सर्विसेज। अब एक्स्ट्रा सर्विस आप जब भी देंगे उसके आप लोगों ने इजाफी पैसे चार्ज करने। अब ये पैसे भी आपने ज्यादा चार्ज नहीं करने। For example extra fast delivery, एक बंदा कहता है कि नहीं मुझे बहुत जल्दी है, मुझे जल्दी जल्दी ये काम कंप्लीट करके दो, तो इसमें ये बता दें उसको कि अगर आप बेसिक पैकेज के अंदर जल्दी डिलीवरी लेना चाहेंगे तो इसमें जनाब क्या होगा, आप लोग एक्स्ट्रा चार्ज कितना करोगे। मैं कहता हूं कि मैंने एक डॉलर एक्स्ट्रा लेना है। स्टैंडर्ड में इसी तरह स्टैंडर्ड और प्रीमियम में भी एक्स्ट्रा जो चार्जेस हैं वो आप यहां पर लिख सकते हो। क्लियर होगी ये बात। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है जनाब एडिशनल थंबनेल्स। अगर कोई आपसे एडिशनल थंबनेल बनाना चाहता है तो आप क्या चार्ज करोगे, इसमें आप वो अमाउंट लिख दीजिएगा कि मैं कितनी अमाउंट चार्ज करूंगा अगर आप लोग एडिशनल थंबनेल्स बनाते हो। ये भी क्लियर हो गया। एडिशनल रिवीजन्स, कुछ रिवीजन्स तो यहाँ पर आपने बता दी ना पैकेज के अंदर है। अब एक बंदा आपसे बार बार रिवीजन्स कर रहा है तो आप क्या करोगे, उसको भी एडिशनल चार्ज कर दो कि अब अगर आप तीन के बाद रिवीजन कराओगे मेरे भाई तो हम आपसे दो डॉलर एक्स्ट्रा लेंगे, पांच डॉलर एक्स्ट्रा लेंगे, जो भी है। यहां पर भी आप एक्स्ट्रा चार्ज करो, एक्स्ट्रा कमाओ। और ऐसा पूरी दुनिया कर रही है, इसमें कोई नई बात नहीं है। इसके अलावा एडिशनल स्टॉक मीडिया में भी आप लोग एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हो अगर आप लाइसेंस्ड इमेज देना चाह रहे हो। इसमें आपको दो डॉलर मजीद दिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपने सिर्फ इसको चेक करना है और अप टू में कितना हो सकता है वो आप खुद डिफाइन कर सकते हो। क्लियर होगी बात। तो ऐड एक्स्ट्रा सर्विसेज को भी आप लोग लाजमी यूटिलाइज करो, इससे आप लोग की अर्निंग बढ़ेगी। मैं कोशिश तो यही कर रहा हूं कि आपको एक एक फील्ड का बहुत ही डिटेल से बताऊं ताकि आपको कोई और वीडियो ना देखनी पड़े, किसी से पूछना ना पड़े। तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको चीजें समझ तो आ रही है ना। अब हम सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक करेंगे, लेकिन ये सेव नहीं होगा और ना ही कंटिन्यू होगा, अगली स्क्रीन पे नहीं जाएगा, क्योंकि यहां पर मैंने एक मिस्टेक की हुई है आप लोगों को समझाने के लिए। और वो क्या है जनाब, वो है यहां पर कि यहां पर मैंने मल्टीपल ऑफ फाइव नहीं लिखा, यानी कि यहां पर अगर मैं दस लिखूं तो ओके है, पंद्रह लिखूं तो ओके है, बीस लिखूं तो ओके है। आपने मल्टीपल ऑफ फाइव जरूर लिखना है। बात समझ आ गई? तो यहां पर जनाब मैं कर देता हूं इसको पंद्रह, हाँ तीस जो मैंने लिखा it's okay. Multiple of five आना चाहिए क्योंकि एक थंबनेल का रेट है पांच डॉलर। बात समझ आ गई?
ये सिर्फ आपको समझाने के लिए था। और दूसरी बात बिल्कुल वही है जैसे मैंने पहले बताया, देखें प्रीमियम में अब उस बंदे को डिस्काउंट मिल रहा है। कितना डिस्काउंट मिल रहा है? पाँच डॉलर का। तो शायद अब वो बायर एक या तीन थंबनेल के बजाय आपसे सेवन थंबनेल की डिमांड करे, क्योंकि यहाँ पर आपने रेट को भी कम किया हुआ है, क्योंकि उसको एक थंबनेल फ्री में मिल रहा है। चलें अब हम सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं। अब जनाब हम आ चुके हैं थर्ड स्टेज पर। इसके बाद हमारे पास तीन और स्टेजेस हैं, तो आप लोगों ने वरी नहीं होना, परेशान नहीं होना, उसका भी एक एक वर्ड समझाऊंगा। ये बाकी के बहुत आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। ये जो पहले तीन है इसी में ज्यादा एफर्ट्स इन्वॉल्व हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट सब के सब है। ध्यान दीजिएगा जनाब डिस्क्रिप्शन पे। अच्छा, यहाँ पर बहुत से लोग कहते हैं कि भाई डिस्क्रिप्शन लिखना बड़ा मुश्किल हो जाता है हमारे लिए, तो इसके लिए मैं आपको एक ज़बरदस्त किस्म की टिप देता हूँ, उस पर अमल कीजिएगा। जैसे मैंने शुरू में बताया, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं ना, तो कॉपी पेस्ट ही करवाता हूँ। हाँ, जो लिख सकता है वो लिख ले, उसके लिए कॉपी पेस्ट का तरीका नहीं है, लेकिन जो मेरे भाई लिख नहीं सकते किसी भी वजह से, तो उनको मैं तरीक़ेकार बता देता हूँ। चलें अब मैं आपको समझाता हूँ कि आपने क्या करना है। आप किसी भी टॉप gig पे जाएं और वहां पर जो डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, जैसे अबाउट this gig, इसको आप कर लें कॉपी, पेस्ट नहीं करना, कॉपी करें। जितना बता रहा हूं उतना सुनिएगा, क्योंकि लोग क्या करते हैं कि कॉपी कर लें, स्किप का बटन दबा देते हैं, काम की बात उसके बाद आती है। बस ये वीडियो को स्किप करने की आदत आप लोगों को छोड़नी होगी अगर आप लोगों ने ऑनलाइन अर्निंग करनी है। मैं सिर्फ अपने चैनल की बात नहीं कर रहा, किसी भी चैनल पर जब आप वीडियो देखें मुकम्मल देखा करें। चलें अब आपने क्या करना है जनाब, हमने इसको करना है रीफ्रेज, यानी कि इन्हीं अल्फाज को चेंज करके लिखना है। इसकी वजह जान लीजिएगा, आज से दो तीन साल पुरानी अगर मैं बात करूं तो ये चीजें चल जाती थी, बिल्कुल चल जाती थी, क्योंकि उस वक्त एआई सिस्टम यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम जो कि fiverr का है वो इतना एफिशिएंटली काम नहीं कर रहा था। अब एआई सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो चुका है। अगर आप यहां से इसको कॉपी करोगे तो इसमें प्लेजरिज्म आएगा कि ये कहीं से कॉपीड है, सिस्टम ऑटोमेटिक पकड़ लेगा और आप लोगों की gig को रैंक नहीं होने देगा। तो हम तो ऐसा चाहते नहीं, हम तो रैंक होना चाह रहे हैं यहाँ पर कि टॉप फर्स्ट पेज पे हमारी gig आए। तो आप लोगों ने इसके लिए एक छोटा सा काम करना है, बड़ा काम नहीं है, छोटा सा काम है, परेशान बिल्कुल नहीं होना। यहां पर आना है और यहां पर आपने टाइप करना है पैराफ्रेजिंग टूल। यहां पर अगर आप थोड़ा सा नीचे आए, यहां पर ये चीज मैंने आपको पहले भी समझाई थी, I guess article जब मैं आप लोगों को सिखा रहा था तो उसमें भी सिखाया था आपको। पैराफ्रेजर डॉट आई ओ बहुत ही जबरदस्त किस्म की वेबसाइट है, इस पे जाइएगा। यहां पर आप लोग पेस्ट कर दें जो कि अभी-अभी आपने कॉपी किया था gig से, यही था। इसको थोड़ा सा बेहतर कर दें फॉर्मेटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आपने क्या करना है जनाब, थोड़ा सा नीचे आना है, I am not a robot को क्लिक करना है और उसके बाद जनाब आपने पैराफ्रेज नाउ के बटन को दबा देना है। चलें जी, यहाँ पर पैराफ्रेज हो चुका है, आप इसको कर लें कॉपी। कॉपी के लिए यहाँ पर भी बटन अवेलेबल है, चलें यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। अब इस डिस्क्रिप्शन को आप यहाँ पर पेस्ट कर दें। अच्छा, इसको थोड़ा बहुत पढ़ ज़रूर लीजिएगा। सम टाइम ऐसा होता है कि डिस्क्रिप्शन के अंदर जिसकी गिग होती है वो अपना नाम भी लिख देता है। <laughs> यहाँ पर मिस्टेक ना कीजिएगा, इसको थोड़ा बहुत पढ़ लीजिएगा। अगर उसका नाम वगैरह लिखा हुआ है तो उसको डिलीट कर दीजिएगा। राइट, ये बना बनाया आपको मिल गया, कॉपी पेस्ट किया, डिस्क्रिप्शन बेहतरीन बन गई। अब हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं और देखते हैं कि क्या ऑप्शन है। यहाँ पर आ जाएगा सेव एंड कंटिन्यू, लेकिन उससे पहले एक चीज़ मिस हो रही है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो है frequent ask questions. Frequent ask question यानी कि एफ ए क्यूज क्या है? एफ ए क्यूज ये होते हैं जनाब कि अगर कोई बायर आपके पास आता है तो उसके जहन में क्या-क्या सवालात होंगे, आपने उन सवालात के एडवांस में यहाँ पर जवाब लिख देने। बात समझ गए? अब वो सवालात क्या हो सकते हैं, एक आध एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। चलें, फॉर एग्जाम्पल हम एक एफ ए क्यू को ऐड करते हैं। ऐड एफ ए क्यू के बटन को क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आप लोगों ने सवाल लिखना है। ये सवाल आप खुद से लिख रहे हैं। अब सवाल यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ, can you provide a thumbnail in a different language other than English, यानी कि इंग्लिश के अलावा आप और ज़बानों में थंबनेल को बना सकते हैं। देखिए, ये एक बायर के जहन में क्वेश्चन हो सकता है, क्योंकि आप लोग एक लोकल मार्केट में नहीं बैठे हुए, आप इंटरनेट पर हैं, पूरी दुनिया के लोग आपसे राब्ते में हो सकते हैं। बायर किसी भी मुल्क का हो सकता है, कोई भी लैंग्वेज उसकी हो सकती है, ऐसा ही है ना। तो ये सवाल बहुत ही कॉमन है, बहुत से लोग पूछते हैं। आप अपने गिग में एज it is ये लिख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसका जवाब आप क्या दे सकते हैं, डेफिनेटली आप यहां पर यस लिख दें, ठीक है। और यस लिखने के बाद आपके जहन में ये होगा कि मुझे तो और लैंग्वेजेस नहीं आती, तो उसके हवाले से भी एक मैं आपको टूल दिखा देता हूं, सिखा देता हूं कि आप लोगों ने फिर इस चीज को कैसे हैंडल करना है। मैं आपको अभी समझाता हूं, आ, लेकिन पहले इस लाइन को भी कंप्लीट कर देते हैं। Yes I can provide thumbnail in any language. अब आपने ऐड के बटन को प्रेस कर देना है। ये हमारा एक एफ ए क्यू ऐड हो गया है। इस तरह आप कई एफ ए क्यूज ऐड कर सकते हो। अब मैं आपको ये बता देता हूं कि आप अदर लैंग्वेजेस में कैसे थंबनेल्स को बना सकते हो, या जो भी आपकी स्केल है उसके मुताबिक अगर इस किस्म का कोई क्वेश्चन आया तो आप क्या करोगे। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल पे। यहां पर आप, यहां पर आपने टाइप करना है गूगल ट्रांसलेट। टाइप हो गया। यहां पर आप वो लैंग्वेज सेलेक्ट करें जिसमें आपको डाटा दिया जा रहा है। अब इसको मैं कर देता हूं इंग्लिश।
और यहाँ पर आपने इसको किस ज़बान में कन्वर्ट करना है, यानी कि सॉरी ट्रांसलेट करना है, आपने उस ज़बान का इंतखाब करना है। यहाँ पर थंबनेल के ऊपर फॉर एग्जांपल लिखा हुआ है ऑनलाइन अर्निंग, मिसाल दे रहा हूँ। चलें इसको हमने ट्रांसलेट करना है जापानीज़ में, तो जापानीज़ को यहाँ पर चूज़ कीजिएगा। अब आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ आ गया है जापानीज़ में, इसको कॉपी करें और थंबनेल के अंदर जाके पेस्ट कर दें। समझ आ रही है ना मेरी बात? यानी कि ऑर्डर आपने यहाँ पे कोई भी मिस नहीं करना, किसी भी तरह का ऑर्डर मिस नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों ने बहुत सी अर्निंग करनी है, बहुत सी अर्निंग करनी है। चलें अब हम दोबारा यहाँ पर आ गए, यहाँ पर समझ आ गए कि एफ ए क्यूज कैसे ऐड होते हैं। सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक करते हैं और हम आ गए हैं फोर्थ स्टेज पर। ये है रिक्वायरमेंट की स्टेज। चलें इसको जरा थोड़ा सा समझिएगा, ये एक्चुअली आप लोगों की रिक्वायरमेंट है, यानी कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है बायर के लिए, जो आपको ऑर्डर दे रहा है उससे आपको क्या कुछ रिक्वायर्ड होता है, वो क्वेश्चन आपने यहाँ पर लिखने हैं। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं कि अगर आपने मुझे थंबनेल्स का ऑर्डर देना है तो आपने मुझे बाकायदा एक वर्ड फॉर्मेट के अंदर लिख के देना है सारा डेटा। अब आपकी रिक्वायरमेंट क्या बनी कि वर्ड फॉर्मेट के अंदर सारा डेटा आप मुझे लिख के दें, कागज पे, यानी किसी इमेज की पिक्चर आपने नहीं देनी, मुझे वर्ड फॉर्मेट में देना है। मतलब इस किस्म की आपकी जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं किसी बायर से, तो वो आप यहीं पर लिख लीजिएगा, ताकि बायर को पता हो कि उसने आपको जब ऑर्डर देना है तो उसके साथ साथ कौन कौन सा डेटा आपको देना है और किस फॉर्मेट में आपको डेटा देना है। क्लियर होगी बात? जब आप अपनी रिक्वायरमेंट को यहाँ पर लिख देंगे तो आपने ऐड का बटन दबा देना है। सिंपल सी बात है। इसके बाद आप लोगों ने सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ I need data in word format, ये मैं मिसाल दे रहा हूँ। और यहाँ पर भी आप कुछ भी चूज कर सकते हैं कि फ्री टेक्स्ट देना है, अटैचमेंट के तौर पर देना है, क्या करना है। इसको ऐड कर देते हैं और सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक कर देते हैं। अब हम पहुंच चुके हैं जनाब फिफ्थ स्टेज पर, और फिफ्थ स्टेज में क्या है, इसमें आपने शोकेस करना है अपनी प्रोडक्ट्स को, यानी कि जो भी आप लोग की स्किल्स हैं उसके मुताबिक। अब यहां पर मैं क्या कर सकता हूं, यहां पर मैं अपने थंबनेल्स को अपलोड कर सकता हूं, ताकि जब एक बायर आए तो वो मेरा काम भी देखे ना कि ये किस किस्म के थंबनेल्स बना रहे हैं। अब अगर आप किसी भी प्रोफाइल पे जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसके प्रोफाइल पे जाता हूँ, इसके gig में जाता हूँ, तो यहाँ पर आप देखें ये थंबनेल बना हुआ है, ये बना हुआ है, ये बना हुआ है। तो एक बायर आपके बारे में कोई राय कायम कर देता है, आपको ऑर्डर प्लेस कर देता है, कुछ इस किस्म का हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोग के पास जो बेस्ट अपना काम है अपनी स्किल्स के मुताबिक आपने उसको अपलोड करना है।
पिक्चर अपलोड करने के लिए सिंपली आपने ब्राउज के बटन को क्लिक करना है। चलें यहाँ पर मैं इस थंबनेल को चूज़ कर लेता हूँ और ये थंबनेल यहाँ पर अपलोड हो गया है। <laughs> ये थंबनेल बिल्कुल रियल है, आपने शायद ये वीडियो भी देखी हो। बहरहाल अभी टॉपिक ये नहीं है। इसी तरह आप लोग तीन और थंबनेल्स को अपलोड कर दीजिएगा। इसके अलावा एक वीडियो भी अपलोड की जा सकती है और दो डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड किए जा सकते हैं। मैं स्ट्रांगली आप लोगों को कहूँगा कि शो केस आप लोग अच्छे से अच्छा बनाओ और इसमें आप लोगों ने लाजमी ये चीज़ें अपलोड करनी है। चलें नेक्स्ट के बटन को दबाते हैं। अब जनाब हम लास्ट स्टेज पर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर आप लोगों ने गिग को पब्लिश करना है। इसके लिए आपको पब्लिश गिग के बटन को प्रेस करना होगा और यहाँ पर नीचे आपने इसको डन कर देना है और गिग पब्लिश हो चुकी है। अगर आप लोग एडिशनल गिग को पब्लिश करना चाहें, जैसे मैंने पहले कहा है एक ही प्रोफाइल पे, तो यहाँ पर क्रिएट अ न्यू गिग की ऑप्शन अवेलेबल है। इसको क्लिक कीजिएगा और आप लोग गिग को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप मल्टीपल गिग्स क्रिएट कर सकते हैं। मैंने अपनी हर मुमकिन कोशिश की कि आप लोगों को एक एक वर्ड बारीक बीनी से समझाऊं, जहां पर ज़रूरत पड़े वहां पर मैं आप लोगों को कुछ टूल्स भी सिखाऊं ताकि आप लोग एक अच्छी गिग बना सको और सबसे बढ़कर कि आप लोग अर्निंग शुरू कर दो। बहरहाल आप लोगों का फीडबैक मुझे कमेंट में चाहिए। इसके अलावा वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा हौसला अफजाई के लिए। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात और भी सुन लीजिएगा, एक टिप है कि यहाँ पर ऑनलाइन सेलर का भी ऑप्शन अवेलेबल होता है। ठीक है, अगर मैं इसको ऑन करूं तो यहाँ पर नीचे देखें ये सारा कुछ चेंज हो गया है। अब यहाँ पर वही लोग दिखाई दे रहे हैं जो कि इस वक्त ऑनलाइन है। याद रखिएगा कि आप लोगों ने भी ज़्यादा से ज़्यादा देर ऑनलाइन रहना है, क्योंकि बहुत से बायर्स ऐसे होते हैं जो कि ऑर्डर उन्हीं लोगों को देते हैं जो कि ऑनलाइन होते हैं। अब यहाँ पर भी एक छोटी सी टिप आपको दे देता हूँ कि आप लोग ऐप इंस्टॉल करो अपने मोबाइल पे, उसमें आप लोगों ने खुद को ऑनलाइन रखना है, क्योंकि आप लोग जितना ऑनलाइन रखोगे एआई सिस्टम भी आपको सपोर्ट करेगा, जो फाइवर का एआई सिस्टम है, और इसके अलावा बायर डायरेक्ट आप लोगों से राब्ता करेंगे। ये छोटी-छोटी चीज़ें मिलकर आप लोगों की अर्निंग बढ़ाती हैं। तो जितनी भी टिप्स मैंने इस वीडियो में दी उनको याद रखिएगा, उस पर अमल कीजिएगा। फाइवर पे अभी बहुत सी टिप्स मैंने आप लोगों को और भी देनी है, तो चैनल को ज़रूर ज्वाइन रखिएगा।
आज के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को ज्वाइन रखिएगा, इसकी नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने का।